तो दोस्तों स्वागत है फिर से आप सभी को इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक बैड न्यूज़ को लेकर के। बीपीएससी टीआरई थर्ड का पेपर 15 मार्च को हुआ, जिसमें बहुत सारे विद्यार्थी की जो है बहुत समस्या भी आई है और paperleak का जो है न्यूज़ अभी सामने आ निकल के आ रहा है। paperleak का सामने निकल कर आ रहा है और साथ ही साथ जितने भी टीचर हैं सभी टीचरों ने जो है इस पर समर्थन जताई है कि पेपर जो है लीक हुआ है और paperleak होने में जो है विद्यार्थियों के कुछ कुछ सेटरों का काम है जो paperleak करवाए हैं। झारखंड में जो है एक न्यूज़ निकल करके झारखंड में जो वहाँ के होटल में जो है तीन सौ लगभग तीन सौ स्टूडेंट को जो है क्वेश्चन रटाया जाकर रटाया जा रहा था और वहाँ से क्वेश्चन को भेजा जा रहा था। ये न्यूज़ जो है कल एग्ज़ाम के बाद से ही ट्रेंड होना शुरू हो गया था और देख सकते हैं सब लोग जो है अपना अपना बयान इस पर दे रहे हैं, सब अपना वीडियो बना के बता रहे हैं कि टीआरई थर्ड का जो पेपर है वो सही में paperleak हो गया था, पहले से लीक करवा दिया गया था सेटरों के द्वारा। अब इसको री एग्ज़ाम को लिया जाएगा या फिर क्या किया जाएगा इस पर अभी तक कोई जो है सूचना नहीं मिला है। और जो छात्र नेता है दिलीप दिलीप कुमार जो वो सुन उन्होंने भी वीडियो के माध्यम से बता दिया है कि पेपर जो है लीक हो गया है और उन लोगों को कठोर से कठोर सज़ा मिलनी चाहिए जो लोगों ने इसमें अपना हाथ बटाया है paperleak में, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी के साथ खिलवाड़ हुआ है, उसके भविष्य के साथ खिलवाड़ हुआ है। उन्होंने अपनी मेहनत से अपनी दम खम से एग्ज़ाम देने के लिए गया, पढ़ाई करके गया और, और फिर बाद में जो है उसको जो है रद्द कर दिया जाए या paperleak कर दिया जाए तो ये बहुत दुर्भाग्य की बात है। ऐसे लोगों को बहुत कठोर कानूनी करा, करवाया जाए। तो इस तरह का अपडेट अभी निकल के आ रहा है। आप लोग बताइए अपना कमेंट।